नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। सच बता रही हूँ, सनी देओल वाली फीलिंग आ रही है। समझ में आ रहा है कि जब बंदे करेक्टर में आते होंगे तो कैसा लगता होगा। लेकिन इस पर मैं सिर्फ इसलिए बैठी, मैं देखना चाहती हूँ कि 26 जनवरी पर ये लोगों ने चलाया कैसे, इसे उड़ाया कैसे। इसे देखे तो मेरा दिल धक धक कर रहा है, झूठ नहीं बोलूंगी, भगवान कसम डर लग रहा है। ये लड़का सामने खड़ा है जो अभी इस ट्रैक्टर को लेके जाने वाला है। मैंने कहा भाई चलाना आता है? कह रहा है मैम आपको आता है? मैंने कहा मेरे खानदान में कोई ट्रैक्टर पर नहीं बैठा, मैं पहली लड़की हूँ जो करेक्टर में बैठ रही, ट्रैक्टर पर बैठ रही हूँ, और मेरे पापा मम्मी में से भी कोई नहीं बैठा। स्वागत है आप सभी का। आज मैं आपसे बात करूंगी ऐसे पौधे जो घर में होने चाहिए और ऐसे पौधे जो घर में नहीं होने चाहिए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। कैसे हैं आप लोग? सबसे पहले कमेंट्स में जाके जय माता दी जरूर लिखिए। आप खुश रहें, मस्त रहें, बिंदास रहें और ट्रैक्टर की जैसी ज़िंदगी आपकी चलती रहे। और ये ट्रैक्टर को तो सैल्यूट है, नमस्कार है, क्योंकि जब किसान इसे चलाता है तभी मेरा और आपका पेट भर जाता है। तो भाई ये आ, वो चीज़ है जो लोगों की रोज़ी रोटी से जुड़ी है, इसका सम्मान होना चाहिए और इस ट्रैक्टर के नीचे कभी कोई पुलिस वाला नहीं आना चाहिए। इस ट्रैक्टर को धरती माँ के ऊपर चलता हुआ देखकर ही अच्छा होता है, जब ये हमारा पेट भरता है, जब किसानों की मदद करता है। ये ट्रैक्टर कहीं और चलता देखकर दुख हुआ मुझे, लेकिन इस पर बैठकर वो देशभक्ति वाली फीलिंग सी बहुत आ रही है। और सच बोलूँ तो चलाने का दिल भी कर रहा है, लेकिन ये इतना बड़ा है जो आपको शायद देखने में नहीं लग रहा होगा, पर इसे देख के डर लग रहा है। लेकिन हमारे आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं और ये पेड़ पौधे हमारी ज़िंदगी बदल देते हैं। लेकिन आज मैं आपसे उन पेड़ पौधों की बात करूंगी जो आपके घर के अंदर और बाहर होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। क्योंकि अब बड़े-बड़े फार्म हाउस और बड़े-बड़े ऐसे घरों का तो हिसाब किताब रहा नहीं है, जैसे कि हमारी कोठियाँ हों, इंडिविजुअल हाउसेज हों और हम अपने घर के बाहर कुछ भी रख लें आंगन में। अब फ्लैट सिस्टम में लोग रहते हैं और जब लोग फ्लैट सिस्टम में रहते हैं तो उनकी मजबूरी होती है अपनी बालकनी में तुलसी को लगाना या केले को लगाना, है ना। तो कौन से पौधे घर में हों और कौन से नहीं हो, चाहे आप ऑस्ट्रेलिया में हो चाहे कनाडा में। आइए सबसे पहले मैं उन पौधों के नाम बताऊंगी जो घर में होने ही चाहिए। तुलसी, ओए होए, अगर घर में तुलसी नहीं तो कुछ भी नहीं। रामा तुलसी, श्यामा तुलसी दोनों घर में होनी चाहिए। शम्मी का पौधा जिसे हरि विष्णु का पौधा बोलते हैं उसे घर में होना ही चाहिए। एक शांति पौधा के नाम से पौधा आता है जो घर में शांति लेकर आता है और इसे शांति पौधा बोलते हैं, उसे घर में होना ही चाहिए। घर में मनी प्लांट होना ही चाहिए और मनी प्लांट में छुपाकर आपको कुछ सिक्के और कुछ कौड़ियाँ रखनी ही चाहिए। घर में नींबू का पौधा होना ही चाहिए। घर में मीठी नीम होनी ही चाहिए। मैं कड़वी नीम मना कर रही हूँ पर मीठी नीम हो सकती है। कदम का पेड़ घर के अंदर होना ही चाहिए। आंवले का पेड़ घर के अंदर होना ही चाहिए। और नारंगी का पौधा अगर घर के दक्षिण की तरफ हो तो आपके दुश्मन खत्म हो जाते हैं। चलिए अब उन पौधों की बात करते हैं जो आपके घर के अंदर नहीं होने चाहिए। सबसे पहले पीपल आपके घर के अंदर नहीं होना चाहिए। बरगद आपके घर के अंदर नहीं होना चाहिए। केला, केला रहे सदा अकेला आपके घर में नहीं होना चाहिए, चाहे आप बृहस्पतिवार की कितनी भी पूजा पाठ करते हो। केला आपके घर के आंगन में हो सकता है, घर के बाहर हो सकता है, पर अंदर नहीं।
कड़वा नीम आपके घर में नहीं होना चाहिए। नीम दो तरह का होता है, अगर मीठा नीम है तो घर में हो सकता है, लेकिन कड़वा नीम घर में नहीं होना चाहिए। कैक्टस का पौधा घर में नहीं होना चाहिए, गुलाब का पौधा घर में नहीं होना चाहिए, मिर्च का पौधा घर में नहीं होना चाहिए, एलो एलोवेरा का पौधा घर में नहीं होना चाहिए। लेकिन हाँ, एलोवेरा का पौधा घर के बाहर आंगन में हो सकता है, केले का पेड़ बाहर हो सकता है, लेकिन घर में नहीं हो सकता। मैं हूं डॉक्टर वायराकी, इस वक्त आपसे बता रही हूं कि कौन से पौधे घर के अंदर होने चाहिए, इंडोर और आउटडोर कौन से होने चाहिए। उम्मीद है आपको।